स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं इंटरनेट बैंकिंग से क्विक फंड ट्रांसफ़र कैसे करें। क्विक फंड ट्रांसफ़र के कई लाभ होते हैं, जैसे कि इसमें beneficiary ऐड करने की आवश्यकता नहीं होती है और ये fund transfer State Bank Anywhere app द्वारा भी किया जा सकता है। यहाँ पर एक और बात का ध्यान रखें, क्विक फंड ट्रांसफ़र के ज़रिए प्रतिदिन फंड ट्रांसफ़र करने की ओवरऑल लिमिट पाँच हज़ार रुपये है। इसके लिए पहले ऑनलाइन एसबीआई अकाउंट में लॉगिन करके पेमेंट्स ट्रांसफ़र्स वाले टैब को क्लिक कीजिए। यहाँ दिख रहे ऑप्शंस में से क्विक ट्रांसफ़र पर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर beneficiary का नाम और उसका अकाउंट नंबर टाइप कर दीजिए। यहाँ पर आगे पेमेंट ऑप्शन में दो ऑप्शंस दिए हैं, विद इन एसबीआई और इंटरबैंक। इसमें से हम इंटरबैंक चुन रहे हैं। अब यहाँ पर beneficiary का आईएफएस कोड डाल दीजिए और अब सिलेक्ट ट्रांसफ़र मोड के सामने ड्रॉप डाउन मेनू की सहायता से ट्रांसफ़र मोड चुन लीजिए। अभी हम इसमें से एनईएफटी चुन रहे हैं। इसी वीडियो में आगे हम आपको आईएमपीएस द्वारा भी फंड ट्रांसफ़र करना बताएंगे। अब यहाँ पर जितना अमाउंट ट्रांसफ़र करना हो वो डाल दें। पर्पस के सामने दिख रहे ड्रॉप डाउन मेन्यू की सहायता से आप इस फंड ट्रांसफ़र का पर्पस भी चुन सकते हैं, जैसे आप beneficiary को गिफ्ट देना चाहते हैं या डोनेशन देना चाहते हैं इत्यादि। अब टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करके सबमिट पर क्लिक कर दें। जब हम एनईएफटी द्वारा फंड ट्रांसफ़र करते हैं तो उसके लिए हमें कुछ कमीशन अमाउंट देना होता है। इस पेज पर दिख रही बाकी की डिटेल्स को चेक करके नीचे कंफर्म पर क्लिक करें। अब आपके रजिस्टर मोबाइल फ़ोन पर एक ओटीपी आएगा, उसे यहाँ पर टाइप कर दें और फिर कंफर्म पर क्लिक करें। ये देखिए, फंड ट्रांसफ़र की जो रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुली पोस्ट हो गई है। चलिए अब हम आईएमपीएस द्वारा भी फंड ट्रांसफ़र करना देख लेते हैं। उसके लिए return to quick transfer page पर क्लिक करें। यहाँ पर beneficiary का नाम और उसका अकाउंट नंबर टाइप करें। पेमेंट ऑप्शन में हम फिर से इंटरबैंक चुन रहे हैं। अब यहाँ पर beneficiary का आईएफएस कोड टाइप कर दें और सिलेक्ट ट्रांसफ़र मोड में इस बार हम चुन रहे हैं आईएमपीएस। यहाँ पर अमाउंट डालने के बाद यहाँ से पर्पस चुन लें।
और टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करके सबमिट पर क्लिक कर दें। आईएमपीएस द्वारा फंड ट्रांसफ़र करते वक्त पाँच रुपये कमीशन शुल्क प्लस सर्विस टैक्स लगेगा, जो आपके खाते से डेबिट हो जाएगा। आगे बढ़ने के लिए कंफर्म पर क्लिक करें। कंफर्म पर क्लिक करते ही आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उसे यहाँ टाइप कर दें। अब कंफर्म पर क्लिक करें। ये देखिए, फंड ट्रांसफ़र की रिक्वेस्ट सक्सेसफुली पोस्ट हो गई है।